दोस्तों DiGi IndiA में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Librarian Grade 3rd की सैलरी के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको Librarian Grade 3rd की सैलरी के बारे में हर एक चीज़ बताऊंगा। ये वीडियो कंप्लीट देखने के बाद में Librarian Grade 3rd की सैलरी को लेके आपके दिमाग में किसी भी प्रकार का डाउट या कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं सब कुछ कवर करूंगा, जैसे कि प्रोबेशन पीरियड के दौरान क्या सैलरी मिलती है, इसके अलावा जब प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाता है तब क्या सैलरी मिलती है, कौन से पे लेवल में रखा जाता है, क्या ग्रेड पे होती है और कौन-कौन से भत्ते मिलते हैं, भत्तों के अलावा सैलरी में से कटौतियाँ कौन-कौन सी होती है और कौन-कौन से अदर बेनिफिट्स मिलते हैं, और साथ ही प्रमोशन के क्या-क्या स्कोप है Librarian Grade 3rd के लिए, और आपकी सैलरी में हर साल इंक्रीमेंट कितना होता है और आपके अकाउंट में हर महीने कितनी सैलरी आती है, वो भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो हर एक चीज़ सैलरी को लेके इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं, तो बने रहिए हमारे साथ। और अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे ग्रेड पे की, जो कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हो। Rajasthan में Librarian Grade 3rd को 3600 की ग्रेड पे में रखा जाता है। पे लेवल की अगर बात करें एज पर सेवन पे कमीशन, तो लेवल 10 में Librarian Grade 3rd को रखा गया है। ठीक है, तो ये बात होगी ग्रेड पे और पे लेवल की। अब बात करेंगे प्रोबेशन पीरियड की, कि प्रोबेशन पीरियड के दौरान Librarian Grade 3rd को क्या सैलरी दी जाती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, प्रोबेशन पीरियड Rajasthan में होता है 2 साल का। ठीक है, 2 साल का प्रोबेशन पीरियड होगा और इस पीरियड के दौरान किसी भी प्रकार का भत्ता आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ फिक्स सैलरी आपको दी जाती है और वो फिक्स सैलरी होती है 23,700 रुपये। ये 2 साल तक आपको सैलरी मिलने वाली है। इसमें से कुछ कटौतियाँ भी होती है, उसकी भी बात कर लेते हैं। तो कटौतियों की अगर बात की जाए तो यहाँ पे जीपीएफ आपका करता है, जनरल प्रोविडेंट फंड, ये 1100 पर मंथ आपके सैलरी में से करता है और ये जो अमाउंट है वो आप ही के जीपीएफ के अकाउंट में जमा होता रहता है, क्योंकि जैसे ही आप कोई भी स्टेट गवर्नमेंट की जॉब ज्वाइन करते हो उसके बाद में आपका एक जीपीएफ का अकाउंट ओपन कर दिया जाता है, जनरल प्रोविडेंट फंड का, और उस अकाउंट में ये आपकी सैलरी में से इतना अमाउंट हर महीने कट के जमा होता रहता है और इस अमाउंट पे आपको 7.1% के हिसाब से चक्रवर्ती ब्याज दिया जाता है। और ये जो राशि है वो रिटायरमेंट के समय आपको एक साथ मिलती है, तो काफ़ी अच्छा खासा लाभ इसका आपको मिलता है। ये आप ही की राशि है, ये जो कटौती हो रही है आप ही के अकाउंट में जमा रहती है। ठीक है, आगे है जो दूसरी कटौती वो है RGHS Rajasthan government health scheme, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट जॉब ज्वाइन करने के बाद में जो आपको फ्री में मेडिकल सुविधाएं दी जाती है, ये उसके लिए चार्ज है 330 रुपये हर महीने आपकी सैलरी में से करते हैं। इसके बदले आपको और आपकी फैमिली को मेडिकल सुविधाएं फ्री में दी जाती है राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से। तो ये भी अच्छी बात है, ये भी आप ही के लिए कटौती हो रही है। मात्र 330 रुपये में सारी मेडिकल सुविधाएं फ्री आपको, दवाइयाँ भी फ्री मिलती है, जो कि हर साल की उसकी लिमिट 20,000 रुपये है दवाइयों की, और ये लिमिट बढ़ भी सकती है। ठीक है, अगर कोई ऐसी बीमारी है जिसमें ज़्यादा दवाइयों की ज़रूरत पड़ रही है तो ये लिमिट बढ़ भी जाती है। तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छा बेनिफिट है। तो अब इन हैंड सैलरी की अगर बात करें जो आपके अकाउंट में हर महीने आएगी, तो यहाँ पे ये फिक्स पे है, इसमें से ये दोनों कटौतियाँ अगर घटा दिया जाए तो आपकी इन हैंड सैलरी हो जाएगी 22,270 रुपये। ये अमाउंट 2 साल तक आपके अकाउंट में कंटिन्यू आता रहेगा, क्योंकि 2 साल का प्रोबेशन पीरियड होता है।
ठीक है, तो प्रोबेशन पीरियड के दौरान ये आपकी सैलरी होने वाली है बाईस हज़ार दो सौ सत्तर रुपये। अब बात करेंगे जब आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाएगा तब आपको कितनी सैलरी मिलेगी। तो दो साल बाद में जैसे ही आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाता है तब आपको सैलरी इस प्रकार से मिलती है। अभी स्क्रीन पे आप क्लियरली देख सकते हो। तो इसमें आपको सबसे पहले पे लेवल के लेवल दस में फिक्स कर दिया जाता है, ठीक है, एज पर सेवन पे कमीशन। और पे लेवल के लेवल दस के हिसाब से स्टार्टिंग बेसिक पे आपकी जो है वो होगी तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये। ये लेवल दस की बेसिक पे है, तो ये आपको बेसिक पे मिलेगी, ठीक है, दो साल बाद में पहले साल से जैसे ही आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद। इसके अलावा जब प्रोबेशन पीरियड आपका कंप्लीट हो जाएगा तो आपको सभी प्रकार के भत्ते भी मिलने लग जाएंगे। तो उन भत्तों में सबसे पहले है डीए, डियरनेस अलाउंस, जो कि महंगाई भत्ता है और इसकी वर्तमान रेट है चौंतीस परसेंट, ठीक है, और ये साल में दो बार बढ़ता है हर साल, एक जनवरी में और एक जुलाई में। तो अभी की जो रेट है वो है चौंतीस परसेंट, इसके हिसाब से तैंतीस हज़ार आठ सौ का चौंतीस परसेंट हो गया ग्यारह हज़ार चार सौ बानवे रुपये। ये डीए हो गया है, महंगाई भत्ता। इसके अलावा एक और अलाउंस है, वो है एचआरए, हाउस रेंट अलाउंस, यानी कि मकान किराया भत्ता आपको मिलता है। इसके अलग अलग रेट है जो कि आपकी पोस्टिंग पर डिपेंड करती है। Rajasthan में यहाँ पे सिटीज़ को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, वाई और जेड सिटीज़, ठीक है। वाई सिटीज़ में आते हैं बड़े शहर, जिसमें जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर और कोटा। ये पांच शहर है जो कि वाई कैटेगरी में आते हैं और अगर यहाँ पे आपकी पोस्टिंग है तो आपको अठारह परसेंट एच आर ए मिलता है। इसके अलावा पूरे Rajasthan में कहीं भी आपकी अगर पोस्टिंग है तो वो जेड कैटेगरी में आते हैं और वहाँ पे आपको एच आर ए मिलता है नौ परसेंट, ठीक है। ये नौ परसेंट एच आर ए वहाँ के लिए होगा। तो नौ परसेंट के हिसाब से आपको एच आर ए मिलेगा तीन हज़ार बयालीस रुपये और अठारह परसेंट के हिसाब से तैंतीस हज़ार आठ सौ का आपको अठारह परसेंट यानी कि छः हज़ार चौरासी रुपये आपको एच आर ए मिलेगा अगर बड़े शहरों में आपकी पोस्टिंग है, जैसे कि जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, कोटा और अजमेर, ठीक है। तो ये पांच ही शहर है, इनमें अगर आपकी पोस्टिंग है तभी आपको अठारह परसेंट एच आर ए मिलेगा, नहीं तो नौ परसेंट मिलेगा पूरे Rajasthan में। और एक कैटेगरी और होती है सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से एक्स कैटेगरी, उसमें बड़े बड़े शहर आते हैं, महानगर आते हैं, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, तो वो कैटेगरी वाले शहर Rajasthan में नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ वाई और जेड के बारे में बता रहा हूँ। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं, एक्स सिटी में अगर किसी की पोस्टिंग है जैसे कि दिल्ली, बेंगलोर यहाँ पे, तो आपको एच आर ए मिलता है सत्ताईस परसेंट, ठीक है। ये सिर्फ जानकारी के लिए है, Rajasthan में ऐसी कोई भी सिटी नहीं है। तो ये हो गया है आपके बेसिक पे और भत्ते, ठीक है। इनको अगर जोड़ दिया जाए तो ग्रॉस सैलरी आपकी हो जाएगी अड़तालीस हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये जेड सिटीज़ के लिए और एक्स सिटीज़ के लिए हो जाएगी इक्यावन हज़ार तीन सौ छिहत्तर रुपये। ये स्टार्टिंग सैलरी की बात कर रहा हूँ, वो भी ग्रॉस सैलरी। ग्रॉस सैलरी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें से कुछ कटौतियाँ भी आपकी होगी, वो कटौतियाँ कौन कौन सी है वो बात कर लेते हैं। ये अमाउंट आपके अकाउंट में नहीं आएगा, कुछ कटौतियाँ होगी, वो कटौती होके आएगा। तो वो कटौतियाँ कौन कौन सी है, कितनी कितनी है, वो भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो, सबसे पहले तो वही जीपीएफ की कटौती आपकी होगी, जनरल प्रोविडेंट फंड, जो कि प्रोबेशन पीरियड के दौरान भी हो रही थी, लेकिन अब ये जो अमाउंट है वो बढ़ जाएगा और इक्कीस सौ रुपये पर मंथ हो जाएगा। इक्कीस सौ रुपये पर मंथ आपके जीपीएफ के अकाउंट में आपकी सैलरी में से कट के और उसमें जमा होते रहेंगे और इस पर वही सेवन पॉइंट वन परसेंट का ब्याज दर के हिसाब से आपको ब्याज मिलेगा, चक्रवर्ती ब्याज। और ये इंटरेस्ट रेट समय समय पे रिवाइज भी होती रहती है, आरबीआई के गाइडलाइंस पे कभी बढ़ती है कभी कम होती है, तो इसको आप कंसिडर कर लेना। बाकी आपकी एसआई की कटौती होगी, स्टेट इंश्योरेंस। जैसे ही आप स्टेट गवर्नमेंट की कोई जॉब ज्वाइन करते हो तो आपका एक इंश्योरेंस कर दिया जाता है, एक बीमा कर दिया जाता है और ये उसी बीमे का प्रीमियम है जो कि आपकी सैलरी में से हर महीने कटेगा और इसका कुछ मैच्योरिटी अमाउंट भी होता है, वो भी आपको रिटायरमेंट के समय मिल जाएगा। ये जो भी कटौतियाँ हो रही है वो आप ही को आपके रिटायरमेंट के समय वापस मिल जाएंगे। अब नेक्स्ट है RGHS, Rajasthan government health scheme. इसके तहत आपकी सैलरी में से हर महीने तीन सौ तीस रुपये की कटौती होगी और इसके बदले आपको और आपकी फैमिली को मेडिकल सुविधाएं फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड की जाएगी राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से। और साथ ही दवाइयों के भी पैसे आजकल मिलते हैं बीस हज़ार के करीब, जो कि मैंने पहले ही आपको बता दिया है, और ये अमाउंट बढ़ भी जाता है, ठीक है। तो टोटल अगर कटौतियों की बात की जाए तो टोटल कटौतियाँ हो गई चार हज़ार छः सौ तीस रुपये। ये अमाउंट आपकी सैलरी में से हर महीने कटेगा, ठीक है। तो ये अमाउंट कटने के बाद में आपके अकाउंट में कितनी सैलरी आएगी वो यहाँ पे देख लीजिए। इन हैंड सैलरी की अगर बात की जाए तो यहाँ पे जेड सिटीज़ के लिए है तैंतालीस हज़ार सात सौ चार रुपये और इसके अलावा वाई सिटीज़ की अगर बात की जाए छियालीस हज़ार सात सौ छियालीस रुपये। अगर जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर या कोटा में आपकी पोस्टिंग है तो ये अमाउंट आपको मिलेगा इन हैंड, आपके अकाउंट में ये सैलरी आएगी हर महीने, ठीक है, प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होने के बाद में। और अगर जेड सिटीज़ में पोस्टिंग है तो ये अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा हर महीने प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होने के बाद में। और ये स्टार्टिंग सैलरी है, इससे ज़्यादा ही सैलरी आपको हर महीने मिलने वाली है, क्योंकि मैंने ये स्टार्टिंग सैलरी बताई है। इसके बाद में निरंतर डीए भी बढ़ता है, इंक्रीमेंट भी होता है, तो वो कैसे बढ़ते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो अभी अगर आपको ज्वाइन करते हो तो ये सैलरी आपको इस समय प्रेजेंट में मिलेगी, क्योंकि डीए मैंने प्रेजेंट कर लिया है चौंतीस परसेंट, तो डीए में भी इंक्रीमेंट होता रहता है, तो वो कैसे होता है वो अभी मैं आपको बता देता हूँ। तो इंक्रीमेंट की अगर बात की जाए तो आपकी बेसिक में हर साल इंक्रीमेंट होता है तीन परसेंट का, ठीक है। फर्स्ट ईयर आपकी बेसिक होने वाली है तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये, जो कि अगले साल बढ़ के हो जाएगी चौंतीस हज़ार आठ सौ, उससे अगले साल हो जाएगी पैंतीस हज़ार आठ सौ। इस प्रकार से निरंतर आपकी बेसिक पे बढ़ती रहेगी। और इसके अलावा डीए में भी बढ़ोतरी होगी, अभी चौंतीस परसेंट है और डीए में दो बार इंक्रीमेंट होता है हर साल, पहला जनवरी में और दूसरा जुलाई में। ये कभी तीन परसेंट की बढ़ोतरी होती है, कभी चार परसेंट की होती है, कभी पाँच परसेंट की होती है। अप्रोक्सीमेटली अगर देखा जाए तो लगभग लगभग दस परसेंट का इंक्रीमेंट होता है हर साल, ठीक है, बेसिक पे और दोनों डीए को मिला दिया जाए तो। तो ये है इंक्रीमेंट का पूरा सिस्टम, ठीक है, बेसिक पे में इंक्रीमेंट और डीए में इंक्रीमेंट। तो जो मैंने आपको इन हैंड सैलरी बताई है वो मिनिमम सैलरी है, जो कि अभी अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको ये तो मिलनी ही मिलनी है, और जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा वैसे वैसे डीए भी बढ़ेगा, तो उस हिसाब से आपकी सैलरी बढ़ जाएगी। तो ये सैलरी तो आपको मिलनी ही मिलनी है, बहुत ही आकर्षक सैलरी है।
और आगे बात करते हैं अदर अलाउंसेस के, अदर बेनिफिट्स और क्या क्या मिलते हैं आपको इस सैलरी के अलावा। तो दिवाली बोनस आपको दिया जाता है, हर दिवाली पे दिवाली बोनस आपको मिलता है, जो कि लगभग लगभग सात हज़ार के आसपास होता है, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली मैं आपको बता रहा हूँ। दिवाली के अवसर पे आपको ये बोनस दिया जाता है। इसके अलावा इलेक्शन ड्यूटी अगर आपको लगती है तो वो आपको इलेक्शन ड्यूटी का अलाउंस मिलता है। और ऑफिशियल काम से अगर आपको कहीं जाना पड़ता है एक शहर से दूसरे शहर तो आपको ट्रेवल अलाउंस भी दिया जाता है, ठीक है, आने जाने का खर्चा दिया जाता है। तो ये अदर अलाउंसेज है, ये आपको कभी कभी मिलते हैं, हमेशा नहीं मिलते हैं। अब आगे बात करेंगे यहाँ पे प्रमोशन की कि Librarian grade 3 के लिए प्रमोशन के कौन कौन से स्कोप्स अवेलेबल है। तो सबसे पहले जो आपको पोस्ट मिलेगी वो होगी Librarian grade 3 की। इसकी ग्रेड पे होती है छत्तीस सौ रुपये। इस पोस्ट पे लगभग लगभग सात से आठ साल तक काम करने के बाद में आपको लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड में प्रमोट किया जा सकता है। और ये डिपेंड करेगा कि उस समय लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड की पोस्ट खाली है या नहीं है। अगर खाली है तो आपको लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड में प्रमोट कर दिया जाएगा और इसकी ग्रेड पे होती है बयालीस सौ रुपये। तो आपकी ग्रेड पे बढ़ जाएगी, छत्तीस सौ से बयालीस सौ हो जाएगी। और अगर उस समय Librarian ग्रेड सेकंड की पोस्ट खाली नहीं है तो आपको एक अश्योर्ड करियर प्रोग्रेशन मिलेगा, एसीपी मिलेगा, यानी कि आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। अगर ग्रेड सेकंड की पोस्ट खाली नहीं है तो भी, ठीक है। अगर खाली है तो आपको इस ग्रेड पे में प्रमोशन मिल ही जाएगा as a librarian grade second. और अगर खाली नहीं है तो भी आपको एक इंक्रीमेंट दिया जाएगा एज ए एसीपी, और ये इंक्रीमेंट मिलेगा आपको नौ साल पे, क्योंकि जो एसीपी Rajasthan गवर्नमेंट में मिलता है वो पहला मिलता है नौ साल पे, दूसरा मिलता है अट्ठारह साल पे और तीसरा मिलता है सत्ताईस साल पे। तो पहला नौ साल में आपको मिल जाएगा अगर नौ साल तक कोई भी ग्रेड सेकंड की पोस्ट खाली नहीं है तो। और उसके बाद में इस Librarian ग्रेड सेकंड में आपको लगभग लगभग इसी तरह सात या आठ साल तक काम करने के बाद में आपको लाइब्रेरियन ग्रेड फर्स्ट में प्रमोट किया जा सकता है। और इसमें भी वही है, अगर पोस्ट खाली है तो, ठीक है, अगर पोस्ट खाली है ग्रेड वन की तो आपको प्रमोट कर दिया जाएगा। और इसकी ग्रेड पे होती है अड़तालीस सौ रुपये, तो बयालीस सौ से आप अड़तालीस सौ में चला जाओगे। और अगर पोस्ट खाली नहीं है तो वही आपको अठारह साल में फिर से एक और अश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन मिल जाएगा, एसीपी मिल जाएगा। तो चिंता की कोई बात नहीं है, अगर पोस्ट खाली नहीं है तो भी आपकी सैलरी में तो इंक्रीमेंट होना ही होना है। और अगर पोस्ट खाली है तो और भी बहुत ही अच्छी बात है, आपकी पोस्ट भी बढ़ जाएगी। ग्रेड फर्स्ट तक आप जा सकते हो, Librarian ग्रेड फर्स्ट तक, जिसकी सैलरी बहुत ही अच्छी होती है, अड़तालीस सौ की ग्रेड पे होती है। तो बहुत ही अच्छी ये वैकेंसी है, तो बहुत ही अच्छी ये जॉब है Librarian grade 3 की, जिसके बारे में मैं आपको सब कुछ जानकारी दे चुका हूँ। और फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है सैलरी को लेके, इंक्रीमेंट को लेके, प्रमोशन को लेके, तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और ये इन हैंड सैलरी एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा, ये वाली जो सैलरी है वो है जेड सिटीज़ के लिए और ये है वाई सिटीज़ के लिए, ठीक है। तो ये सैलरी आपके अकाउंट में आने वाली है जैसे ही आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाएगा वैसे ही। तो बहुत ही आकर्षक सैलरी है।
और मैंने सैलरी से रिलेटेड सब कुछ यहाँ पे कवर करने की पूरी कोशिश की है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार सैलरी और लेटेस्ट गवर्नमेंट वैकेंसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब करना। और ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। Thank you friends, thanks for watching this video.